Hi everyone, this is me your Abhishek sir, your master teacher of chemistry. So अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हो तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर देना। And the second thing is that ये मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है, आप उस पर मुझे कोई भी क्वेश्चंस पूछ सकते हो। सो, देखो मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा है उसी तरीके से मैं आपको एक चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि class 12 के जो बच्चे उनका री एग्जाम का टाइम टेबल आ चुका है। मतलब ये री एग्जाम वो टाइप के बच्चे देने वाले जिनका या फिर किसी सब्जेक्ट में वो फेल हो गए थे, नंबर वन, नंबर टू या फिर उनका जो ग्रुप क्राइटेरिया वो क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो इसको क्लियर करने के लिए वो लोग ये एग्जाम को दे रहे हैं, right, if I am not wrong. So देखो मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहली बात आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं हूँ आपके साथ और मुझे आप पर और आपके सपनों पर भरोसा है। तो एक छोटी सी वीडियो में मैं जस्ट आपको बता देता हूँ, ये पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना, link in the description. So देखो सबसे पहले ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को आपका पेपर होगा। पहला पेपर है इंग्लिश का टेन थर्टी से लेकर के वन थर्टी, सुबह के साढ़े दस से लेकर के दोपहर के डेढ़ बजे तक। फिर उसके बाद सेकंड पेपर है ट्वेंटी सेकेंड जूल जुलाई को हिंदी का। फिर उसके बाद है देखो यहाँ पर जो है अपने सब्जेक्ट ये सब कुछ मैच नहीं कर रहे, राइट। अगर मराठी लिया है तो है ट्वेंटी थ्री थर्ड जुलाई को। फिर उसके बाद देखो मैं नीचे आपको लेके चलता हूँ और बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। हम लोग जैसे इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पर देखते हैं। देखो आपका फिजिक्स का पेपर है ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई को। फिर उसके बाद आपको देखो ट्वेंटी सिक्स को छुट्टी है, जैसे कि एक दिन की छुट्टी मिलती है केमिस्ट्री के पेपर के लिए, तो ट्वेंटी सेवन जुलाई को आपका केमिस्ट्री का पेपर है, टाइमिंग सेम है। फिर उसके बाद अगर आपने मैथ्स ड्रॉप किया है, ज्योग्राफी लिया है, तो ज्योग्राफी का पेपर है आपका ट्वेंटी एट्थ जुलाई को, राइट। इतना आपको समझ में आ गया। फिर उसके बाद आपका एग्जाम है मैथमेटिक्स का ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई को। फिर यहाँ पर आपका एग्जाम है बायोलॉजी का फर्स्ट अगस्त को। तो आपका देखो पेपर खत्म हो चुका है एक अगस्त को, और वही अपना चार पाँच अगस्त से ये सब किसका एग्जाम चालू होएगा, कौन सा, सीटी का। तो आप लोग उसके लिए भी प्रिपेयर करते रहिए, ठीक है। तो चलिए इस छोटी सी वीडियो में मैंने आपको बता दिया, आपको अपने ऊपर भरोसा रखना है, आपको यहाँ पर ऐसे हाथ रख के ऑल इज वेल बोलना है। मुझे भरोसा है कि आप पेपर को क्रैक कर सकते हैं, आप अपने आप को लूजर मत समझो, समझ में आया। री एग्जाम का मतलब ये होता है कि अपने आप को बेहतर बनाना, जो अपने में कमियां है उनको वापस से पूरा करना। सो, यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा दिमाग विमाग भी लगाओगे ना कि मेरे को यार थोड़ा सा पढ़ना स्टार्ट कर देना चाहिए, तीस दिन बाकी है, ठीक है, जो भी पेपर देना है आपको, आप उसका अच्छे से प्रिपेयर करो, हो जाएगा, don't worry. One shot videos है Abhishek Sir Chemistry चैनल पर भी, आप प्लेलिस्ट में जाओगे वहाँ पर आपको मिलेगा सॉलिड स्टेट, और जो बाकी का नहीं है वो मैं आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करने वाला हूँ, ठीक है। सो मेक श्योर आपको अच्छा लग रहा है, मैं समझ सकता हूँ आपकी जो फीलिंग्स है, किसी को आपको बताने को भी अच्छा नहीं लग रहा है कि मैं री एग्जाम देने वाला हूँ, पर जब आप सेंटर पे पहुंचोगे ना तो आपको आपके ऐसे बहुत से ऐसे बच्चे दिखेंगे जो कि री एग्जाम दे रहे हैं। So don't worry guys, you are not a single person, आप अकेले इंसान नहीं हो, आपके साथ आप हो और मैं हूँ। सो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मैं मानता हूँ कुछ कमियाँ थी, इसीलिए री एग्ज़ाम देने की ज़रूरत पड़ रही है, पर उन कमियों को दूर करेंगे और इस दुनिया को हम प्रूव करेंगे आप और मैं मिल करके साथ में। तो चलिए मैं आपको मिलता हूँ हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए Radhe Radhe and thank you so much for watching my video. इसी तरीके से छोटी सी वीडियो को आप अपना भरपूर प्यार देने की कोशिश करना और अपने दोस्तों को शेयर करना जो री एग्जाम देने वाले हैं। Thank you so much. Radhe Radhe, जय महाराष्ट्र।